नमस्कार, Aaryaa News देख रहे हैं आप। मैं हूँ आपके साथ पल्लवी सिंह। रुक करेंगे इस वक्त की कुछ बड़ी खबरों की ओर। यूपी विधानसभा चुनाव को लेकर इन दिनों नामांकन का दौर जारी है। उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य गुरुवार को नामांकन पत्र दाखिल करेंगे। साथ ही बीजेपी ने उन्हें कौशाम्बी से सिराथू से उम्मीदवार बनाया है। सिराथू मौर्य का जन्म स्थान भी है और मौर्य के नामांकन पत्र दाखिल करते समय बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा भी मौजूद रहेंगे। बताया जा रहा है कि नामांकन दाखिल करने से पहले मौर्य ने कहा कि वो सिराथू का बेटा है, सिराथू मेरा है, कोई भी चुनाव लड़े उससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य के नामांकन के समय बीजेपी के कई वरिष्ठ नेता भी इस दौरान मौजूद रहेंगे। साथ ही इसमें पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा, केंद्रीय मंत्री और बीजेपी के उत्तर प्रदेश चुनाव प्रभारी धर्मेंद्र प्रधान, अपना दल की प्रमुख अनुप्रिया पटेल भी मौजूद रहेंगी। सिराथू से केशव प्रसाद मौर्य के चुनाव लड़ने की वजह से वो उत्तर प्रदेश की वीआईपी सीट हो गई है। अब सबकी नजरें वहीं लगी हुई हैं। दरअसल अखिलेश और शिवपाल के सामने कांग्रेस ने उम्मीदवार नहीं उतारा है, क्योंकि सपा, बसपा और कांग्रेस ये सब एक हैं, इसलिए प्रत्याशी नहीं उतारा। इस बार के चुनाव में किसी के पास कोई मुद्दा नहीं है, सब बिना मुद्दों के ही बात कर रहे हैं। सिर्फ बीजेपी है जो विकास, बिजली, पानी और सड़क जैसे मुद्दों पर चुनाव लड़ रही है। और पहले बीजेपी के साथ सीटों के लिए संघर्ष और अब टिकटों के बंटवारे को लेकर निषाद पार्टी के भीतर संग्राम मच गया है। बीते दिन गोरखपुर में निषाद पार्टी के दफ्तर के बाहर भी और भीतर जमकर हंगामा देखने को मिला। निषाद पार्टी के मुखिया डॉक्टर संजय निषाद ने कल शाम को अपने छह उम्मीदवारों की लिस्ट जारी की और कई सीटों पर उम्मीदवार के नाम देखकर पार्टी के भीतर बवाल शुरू हो गया। आपको बता दें कि सबसे पहले निषाद बहुल्य गोरखपुर ग्रामीण सीट पर ही हंगामा खड़ा हुआ और पार्टी के कार्यकर्ताओं की मांग थी कि उस सीट से संजय निषाद के बेटे सरवन निषाद को टिकट मिले, लेकिन पार्टी ने यही वादा भी किया था, लेकिन नई लिस्ट में गोरखपुर ग्रामीण से सरवन निषाद का नाम सामने नहीं आया। इसके बाद कार्यकर्ता हंगामा करने लगे। महिला कार्यकर्ताओं ने सीधी धमकी दी कि सरवन निषाद को गोरखपुर ग्रामीण से उम्मीदवार नहीं बनाया गया तो उनका वोट निषाद पार्टी को नहीं मिलेगा। छोटी सी पार्टी चुनाव के बीच एक बड़ी मुसीबत सामने बनकर आ सकती है। साथ ही आपको बता दें कि सरवन निषाद को गोरखपुर ग्रामीण के बदले चौरी चौरा सीट से चुनाव में उतारा जा रहा है। उधर चौरी चौरा सीट से टिकट की उम्मीद लगाए नेताजी के लोग भी भड़क गए हैं। तो वहीं ईश्वर चंद जायसवाल के समर्थकों ने संजय निषाद और उनके बेटे सरवन निषाद का पुतला फूंककर अपना गुस्सा जाहिर किया।
तो वहीं कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और यूपी चुनाव के स्टार प्रचारक रहे कैंपेनर सचिन पायलट ने अब अखिलेश यादव और शिवपाल यादव के खिलाफ उम्मीदवार नहीं उतारने पर बयान दिया है। बुधवार को कांग्रेस नेता ने कहा है कि पार्टी द्वारा दोनों के खिलाफ उम्मीदवार नहीं उतारने का एक राजनीतिक शिष्टाचार है। यूपी चुनाव के स्टार कैंपेनर सचिन पायलट ने बड़ा बयान दिया है और बड़ा बयान देते हुए उन्होंने कहा कि Sonia Gandhi ने राज्य की रायबरेली सीट से समाजवादी पार्टी के कोई उम्मीदवार समाजवादी पार्टी के खिलाफ नहीं उतारा है। ऐसे में अब राजनीतिक शिष्टाचार के रूप में अखिलेश यादव के खिलाफ करहल और शिवपाल यादव के खिलाफ जयवंत नगर से कोई उम्मीदवार नहीं उतारा गया है। कांग्रेस नेता ने कहा कि आगामी विधानसभा चुनाव के दौरान उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड में परिवर्तन निश्चित होगा। उन्होंने ये भी कहा कि पांच साल सत्ता में रहने के बाद भी बीजेपी लोगों को धमकाकर वोट लेना चाहती है। हालांकि राज्य में कांग्रेस अपने घोषणा पत्र और उम्मीदवारों के दम पर चुनाव लड़ रही है। प्रियंका गांधी ने पहले ही महिलाओं पर ध्यान केंद्रित किया हुआ है और आपको बता दें कि कांग्रेस ने विधानसभा चुनाव में करहल सीट पर सपा प्रमुख अखिलेश यादव के खिलाफ कोई उम्मीदवार नहीं उतारा। तो वहीं उनके चाचा और प्रसुपा प्रमुख शिवपाल यादव के खिलाफ भी पार्टी ने जसवंत नगर से कोई उम्मीदवार न उतारने का फैसला किया है। तो वहीं Sonia Gandhi की बात करें तो वो रायबरेली सीट से लगातार चौथी बार सांसद हैं। उन्होंने यहां से 2004, 2009, 2014 और 2019 के लोकसभा चुनाव जीत दर्ज की थी। तो वहीं सपा ने 2019 में लोकसभा चुनाव में राहुल गांधी से उनके खिलाफ अमेठी से कोई भी प्रत्याशी नहीं उतारा था। तो वहीं बात करें पंजाब की, तो पंजाब के पठानकोट के वार्ड नंबर 19 में उस समय दहशत का माहौल बन गया जब वार्ड में बीजेपी की ओर से एक कार्यक्रम का आयोजन किया गया था, जिसमें पठानकोट में बीजेपी उम्मीदवार और बीजेपी पंजाब प्रधान अश्विनी शर्मा को विशेष तौर पर पहुंचना था, लेकिन उनके पहुंचने से पहले ही कुछ शरारती तत्वों की ओर से रैली में हंगामा कर दिया गया। इसमें तेजधार हथियारों से हुए हमले में करीब चार लोग गंभीर रूप से जख्मी हो गए हैं। घायलों को इलाज के लिए सरकारी अस्पताल ले जाया गया। यही नहीं बल्कि इस रैली में लगाई गई कुर्सियां भी तोड़ दी गईं। साथ ही शरारती तत्वों ने रैली में पहुंचे लोगों को भी नुकसान पहुंचाया। बीजेपी की रैली पर हुए इस हमले को लेकर बीजेपी पंजाब प्रधान ने प्रशासन और कानून व्यवस्था पर सवाल उठाए हैं। इस बारे में जब लोगों से बात की गई तो उन्होंने कहा कि वो रैली में पहुंच रहे थे कि तभी वार्ड के ही कुछ शरारती तत्वों ने रैली न करने को लेकर हंगामा करना शुरू कर दिया और तोड़फोड़ भी मचाई। इस दौरान रैली में आए शरारती तत्वों ने तेजधार हथियारों से रैली में मौजूद लोगों को जख्मी कर दिया है। उन्होंने बताया कि अश्विनी शर्मा के इस रैली में पहुंचने से पहले ही शरारती तत्वों ने हंगामा करना शुरू किया और इसके साथ ही रैली नहीं होने देने की बात कही। साथ ही जख्मी हुए लोगों ने इंसाफ की अब गुहार लगाई है। इस बारे में बात करते हुए डॉक्टर ने बताया कि कुछ लोग जख्मी हालत में हॉस्पिटल लाए गए थे, इनका इलाज जारी है। फिलहाल सभी की हालत ठीक बताई जा रही है। बीजेपी द्वारा आयोजित की गई इस रैली में हुए इस हमले पर बात करते हुए अश्विनी शर्मा ने कहा है कि बीजेपी की रैली में कुछ अराजक तत्वों ने हंगामा किया जो कि सरासर गलत है। उन्होंने ये भी कहा कि प्रशासन कानून व्यवस्था बरकरार रखने में नाकामयाब साबित हुआ।